Hello guys, welcome to Avyan IAS academy. स्वागत है आप सबका ugc-net commerce की नई सीरीज़ के साथ में। तो इससे पहले हम लोग जो है बिजनेस एनवायरनमेंट के कई सारे पार्ट हम लोग ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं and this is we are coming to end of this unit and I hope you guys already watch the previous sections, right. तो जिन लोगों ने हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो लोग हमारी वीडियोस ज़रा ज़रूर देखें। इससे पहले के पार्ट देखने के बाद आपको ये जो चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से समझ आ पाएंगे। उसमें अगर पार्ट में अगर किसी भी पर्सन को कोई भी क्वेरीज है तो आप हमें ज़रा हमारी जो Avyan IAS academy है वहाँ पर जाके comment सेक्शन में टाइप कीजिए ताकि हम आपको अप्रोच कर सकें। और ये जो सीरीज़ है, जैसे हम लोगों ने बिजनेस एनवायरनमेंट की स्टडी को कंप्लीट करा, ऐसे ही हम लोग आगे आपके लिए नई नई सीरीज़ लेकर आते रहेंगे। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि उन लोगों को भी इससे रिलेटेड हमारी जो जानकारी है वो हमें मिलती रहे और हम लोग को मोटिवेशन मिलता रहे और आप लोग का सिलेबस टाइम पे कंप्लीट होता रहे। तो जैसे ही हमारी ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी बिजनेस एनवायरनमेंट के, so I will upload previous year certain kind of questions, MCQ questions and related to your study and related to your syllabus. So आप लोग को ये यूनिट जो वो सारी कंप्लीट करने के बाद, इसके सारे पार्ट देखने के बाद वो एमसीक्यू ज़रा ज़रूर टाइप करने हैं आपको, जो है उनकी जो हमारे एमसीक्यूज़ हैं उनको ज़रा ज़रूर ट्राई करना है ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि भाई हमने जो पढ़ाया और आपने जो पढ़ा वहाँ पर हमारा क्या फ्लो रहा, आपको वो समझ आया या नहीं आया, whether we are able to deliver and complete your syllabus और नॉट. सो आइए हम लोग मिलते हैं नए पार्ट के साथ में। तो इससे पहले के जो पार्ट थे उसमें मैंने आपको जो है एनवायरमेंटल स्कैनिंग का एक पूरी वीडियो मैंने आपको बताई है, बनाई है। और इसके साथ साथ इसमें मैंने आपको जो है फिस्कल पॉलिसी है, मॉनेटरी पॉलिसी है, इस पे मैंने डिटेल वीडियो आपकी बनाई है। और आपका टाइप्स ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट और पेस्टल एनालिसिस, इस पे मैं बहुत सारी जो ऑलरेडी पार्ट में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। तो इससे रिलेटेड हम लोग आइए इस सीरीज़ के जो है वो एंड पोर्शन की तरफ बढ़ते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही खास रहने वाला है। इससे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन जो वो एग्जाम में आपके मिलते हैं। इसमें हम Five Year Plan और ये जो चीज़ें हैं, mrtp act है, csr है, ये जो छोटी-छोटी टॉपिक्स हमारे पेंडिंग है वो सारे टॉपिक्स हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले। तो आइए हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, इकोनॉमिक प्लानिंग के बारे में। ठीक है, तो इकोनॉमिक प्लानिंग हमारा क्या होता है कि प्लानिंग इकोनॉमी से रिलेटेड प्लान करना। इकोनॉमी से रिलेटेड प्लान करना मतलब इकोनॉमी को कैसे रन करना है।
क्या हमारा प्लान रहने वाला है और किस तरीके से हम अपनी स्टडी को कंप्लीट करने वाले हैं। तो इकोनॉमिक प्लानिंग का मतलब क्या होता है? This is a term use to describe the long term plan. मतलब हमारे जो लॉन्ग टर्म प्लान रहेंगे एक इकोनॉमी से रिलेटेड कि how a economy should be run, right. तो आपका किस चीज का? गवर्नमेंट का। अब ये गवर्नमेंट क्या करेगी? बहुत सारे ऐसे प्लान बनाएगी और बहुत सारे ऐसे कोऑर्डिनेशन करेगी कि हमारी इकोनॉमी को किस तरीके से डेवलप करना है और हमारे जो रिसोर्सेज हैं, जो भी हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, उनको एफिशिएंटली किस तरीके से यूटिलाइज करना है। तो ये सब हमारा किस में आता है? इकोनॉमिक प्लानिंग में आता है। तो economic planning in India was started in 1950, मतलब हम आज़ाद कब हुए थे? 1947 में, राइट। तो हम जो है हमने स्टार्ट करी अपनी जो प्लानिंग स्टार्ट करी वो कब से स्टार्ट करी? 1950 में। इसी साल में हम लोग जो है वो अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमारा बन गया था और कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद हम लोगों ने अपना पूरी तरीके से हम लोग फ्री हो गए थे। जैसे ही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, हमारी नई नई चीज़ें प्लानिंग हमारे दिमाग में दौड़ने लगी। क्या प्लानिंग दौड़ने लगी कि जैसे ही हम लोग आज़ाद हुए, अब हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया है। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद बहुत सारे हमारे फ्लॉज हैं। अब इकोनॉमी को किस तरीके से डेवलप करना है, कैसे उसको ग्रोथ करनी है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो हम लोगों ने किसमें बात करी? इकोनॉमिक प्लानिंग में बात करी। किसमें? After the independence it was the deemed necessary for the economic development and the growth of the nation. मतलब एक इकोनॉमी की ग्रोथ के लिए, उसकी डेवलपमेंट के लिए हमारा प्लानिंग के साथ में चलना बहुत जरूरी था, क्योंकि अगर आप प्लानिंग के साथ में नहीं चलोगे तो इतने सारे एरिया हैं जहां पर हमें काम करना है, तो उन सब में से हम किसी पर भी काम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये जो चीजें थी वो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी थी कि हम जो है वो इकोनॉमिक प्लानिंग बनाएं, और इकोनॉमिक प्लानिंग को बनाने के बाद हम जो है वो किस किस तरीके से फेज वाइज अपना डेवलपमेंट करेंगे, कौन कौन से सेक्टर में हम पहले डेवलपमेंट करेंगे, कौन कौन से सेक्टर में हम बाद में डेवलपमेंट करेंगे। तो ये जो सारी प्लानिंग थी वो हमारे किसके अंडर आई थी? इकोनॉमिक प्लानिंग के अंडर आई थी। तो ये जो चीजें हैं वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी कि what should be the area of planning in which we started first, हम कहां से स्टार्ट करें, ये सबसे बड़ा इशू था। तो इस इशू को सॉल्व करने के लिए हमने क्या करा? इकोनॉमिक प्लानिंग करी। ये करी किसने? गवर्नमेंट ने करी। अब इसके बारे में थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपको मैंने बता ही दिया है कि एक कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए हमारे प्लानिंग के साथ में चलना जरूरी था। अगर आप प्लानिंग के साथ में नहीं चलते तो आप जो वो अंधेरे में तीर चलाते रहते, ठीक है भाई, आप पैसा भी लगता, आपका टाइम भी वेस्ट होता और आपका कोई रिजल्ट भी नहीं आता।
ठीक है, तो यहाँ पर ये जो चीजें हैं वो हमारी इसमें आ गई। तो यहाँ पर एक कमीशन बनाया गया जिसको हम क्या बोलते हैं, planning commission. इस planning commission का काम क्या था, जैसा कि हमारा नाम सजेस्ट कर रहा है, प्लानिंग करना, किस चीज की, इकोनॉमी को प्लान करना। ठीक है, तो हमारी जो इकोनॉमिक प्लानिंग है उसको किसने हेल्प किया, planning commission ने हेल्प किया। ये planning commission क्या था हमारा, the planning commission was reporting directly to the prime minister of the India. ये हमारा किसके अंडर में आता था, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के अंडर में आता था। ठीक है, तो इसलिए मतलब जो है it was the establish on 15 March 1950। तो इसमें हमारा जो है ये कब से स्टार्ट हुआ, हमारा 1950 से जो वो एस्टेब्लिश हमारा हो गया था। ठीक है, with the prime minister Jawaharlal Nehru. उस टाइम पे हमारे जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे, जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, तो उन्होंने ये जो है उनकी अध्यक्षता, चेयरमैनशिप मतलब अध्यक्षता के अंडर, क्योंकि ये जो planning commission है वो किसके अंडर आता था, प्राइम मिनिस्टर के अंडर आता था। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने क्या करा, एक कमीशन डिजाइन किया और इन्होंने बोला कि भाई ये जो कमीशन है वो रिस्पॉन्सिबल रहेगा किस चीज के लिए, इफेक्टिव प्लानिंग के लिए, उसको कंट्रोल करना, उनको कोऑर्डिनेट करना, ये जो सारा काम रहेगा वो आपका किसका रहेगा, वो सब जो है planning commission के अंडर आएगा। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन और statute, statue what was an arm of the central और यूनियन गवर्नमेंट, क्योंकि इसी के बेसिस पे हम पूरी इकोनॉमी को प्लान कर रहे थे। तो ये जो चीज थी वो एक तरीके से हमारी जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का क्या था, दायां हाथ और बायां हाथ। ठीक है, तो इसलिए हमारा जो भी गवर्नमेंट थी तो उसमें इन्होंने काम किया था कि भाई ये हमारा जो है प्लानिंग बनाने का जो काम है वो किसका रहेगा, planning commission का रहेगा। ठीक है, तो planning commission was set up by the resolution of government of India in the March 1950। तो ये हमारा जो है एक रेजोल्यूशन निकाला गया और उस रेजोल्यूशन के साथ में हमारा ये जो है उस चीज को सेटअप किया गया। ठीक है, तो prime objective of the government were to propel a rapid increase in the living standard of Indian, मतलब हमारा जो स्टैंडर्ड है उसको कैसे हमें इंप्रूव करना है और कैसे अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको बूस्टअप करना है, तो ये चीजें हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस करी थी। इसके साथ साथ हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया था कि एक कंट्री के जो रिसोर्सेज हैं उसको हम किस तरीके से यूटिलाइज करेंगे इन द बेस्ट वे, क्योंकि जब हम अपने आज़ादी के चरणों में थे तो उस टाइम पे हमने बहुत सारे चेंजेस देखे। उस टाइम पे हमने ये भी देखा कि भाई कैसे जो फॉरेनर्स थे उन्होंने हमारी कंट्री को गुलाम बनाया, ठीक है, कैसे उन्होंने यहाँ पर शासन किया। शासन करने के बाद आपका डिवाइड एंड रूल वाली जो नीति है वो अपनाई, अपनी जो इंडियन मार्केट है उसको किस तरीके से उन्होंने तहस नहस किया, अपने तरीके से उसको कैसे यूज किया। तो ये जो सवाल है वो हमारे दिमाग में चल रहे थे कि हम ग्रोथ कैसे करें, हम जो है इकोनॉमी को कैसे इंप्रूवमेंट किया जाए। तो वो जो सारा इंप्रूवमेंट है, उसकी जो ग्रोथ है, उसकी जो डेवलपमेंट है, उसको कैसे करना है, इन सब चीज़ों के लिए ही हमारा जो planning commission है वो हमारा सेटअप किया गया था। तो हमारा जो planning commission है was assigned the responsibility of assessing the all the resources of the country, कि मतलब इसको ये बताया गया कि भाई आप जो कंट्री है उसके रिसोर्सेज को आप देखिए, उनको एनालाइज कीजिए, देखिए कि आपके पास कौन-कौन से अवेलेबल रिसोर्सेज है, कौन-कौन से एरिया है जहां पे आप काम कर सकते हो, तो उन एरिया में इस रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूशन करो, इस रिसोर्सेज को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो ये जो सारा काम है वो आपका अपना रहेगा। इसके साथ साथ आपके जो स्केयर रिसोर्सेज हैं वो देखना और अपने जो प्लान है वो बनाना। तो प्लान बनाना इनका बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट काम था कि रिसोर्सेज को एनालाइज करो, कंडीशन देखो और कंडीशन के अकॉर्डिंगली अपने जो रिसोर्सेज हैं उनको सही जगह पे यूटिलाइज करो। अदरवाइज पता चले कि भाई हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो सही तरीके से यूटिलाइज नहीं हो पा रहे और हमारी प्लानिंग हो गई ठन गोपाल। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने क्या करा कि हमारे जो प्रोडक्टिव है उसको बैलेंस वे में उसको कैसे यूज करना है, हमारे रिसोर्सेज को बैलेंस वे में किस तरीके से यूटिलाइज करना है, तो ये सारी चीजें हमारी इसमें आ जाती हैं। और उसके अकॉर्डिंगली आपको रैंकिंग करना, प्रायोरिटाइज बनाना कि भाई कौन सी चीज हमारे प्रायोरिटी की लिस्ट में आएगी और कौन सी चीज हमारी सेकेंडरी लिस्ट में आएगी। So you have to make the priorities. ठीक है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वो फर्स्ट चेयरमैन थे किसके, planning commission के। इसमें इंपॉर्टेंट याद रखने वाली जो चीज है, एक तो ये पॉइंट है हमारा कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1950 में। किसके अंडर आता है, प्राइम मिनिस्टर के अंडर। सबसे पहली चेयरमैनशिप किसकी थी, जवाहरलाल नेहरू की। तो तीन चीजें हमारी आ गई, प्लान बनाना, रिसोर्सेज को मैच करना और रिसोर्सेज को एनालाइज करना और अपना रिसोर्सेज को प्रायोरिटाइज करना कि कौन-कौन से फील्ड में आपको इन रिसोर्सेज को एंगेज करना है। ठीक है, तो ये चीजें हमारी इसमें आ गई थी। तो planning commission के बारे में कुछ थोड़ा सा और चीजें हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा, कई बार ऐसे स्टेटमेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन आपके इसमें आ जाते हैं। तो इसमें क्या है कि ये आपके जो है वो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल और एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी थी। The format of planning is derive from the Russia. ये इंपॉर्टेंट चीज है कि जो फॉर्मेट आपका जो planning commission है उन्होंने कब अपना जो है इनका जो फॉर्मेट था वो हमने कहां से लिया था, रशिया से लिया था। तो ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल आपकी बॉडी थी। ठीक है, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन से अतिरिक्त ये जो है हमारा कमीशन बनाया गया था and it is the non statutory body. ठीक है, तो ये हमारा जो वो स्टैट्यूटरी बॉडी थी, तो इससे हमारा अलग से कोई पार्लियामेंट में एक्ट हमारा पास नहीं करा गया था। एक स्पेशल मतलब एक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन हमारा बनाया गया था कि इस तरीके से हमें जो प्लान करना है, तो इसका अलग से कोई एक्ट पार्लियामेंट में नहीं था। ठीक है, तो ये एक क्योंकि ये एक कमीशन था, कोई बॉडी आपकी नहीं थी, तो इसलिए इसको नाम दिया गया नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी। तो ये हमारा जो planning commission था किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल था, Five Year Plan जितने भी बने उन सबके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था, planning commission रिस्पॉन्सिबल था। Planning commission is approved by the NDC. कई बार ये भी पूछ लेता है कि जो planning commission है उसको कौन अप्रूव करता है, यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। एक काउंसिल बनाई गई थी planning commission के ऊपर, एनडीसी। वो जो है वो एनडीसी हमारा क्या काम करती थी, इसका जो है एक काउंसिल बनाई गई थी, वो काउंसिल हमारा डेवलपमेंट वगैरह का काम जो है वो सारा देखती थी कि प्लानिंग सही तरीके से हो रही है नहीं हो रही है, तो वो सारा आपका जो काम है वो आपका इसमें आता था। तो it consist of prime minister, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला जो आपका कौन आता था, प्राइम मिनिस्टर आते थे। एक्स ऑफिशियो चेयरमैन मतलब आपके जो चेयरमैन होते थे वो कौन थे, प्राइम मिनिस्टर होते थे। वन डेप्यूटी चेयरमैन मतलब आपका जो है सबसे पहले पीएम यानी चेयरमैन, इसको हम चेयरमैन भी कह सकते हैं, ठीक है। उसके नीचे आपका डेप्यूटी चेयरमैन, ठीक है, और उसके बाद अपॉइंटेड बाय द पीएम। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो डेप्यूटी चेयरमैन है उसको कौन अपॉइंट करता है, वो डायरेक्टली आपके पीएम साहब आपके अपॉइंट करते हैं। और कुछ हमारे फुल टाइम आपके डायरेक्टर आते थे, इसमें पार्ट टाइम का कोई सिस्टम आपका नहीं था, ठीक है। तो अच्छा, इसमें कुछ एक दूसरी याद रखने वाली जो चीज है वो क्या है, टेन्योर और इस member and deputy chairman is not fix, मतलब ना तो उसका टेन्योर ऑफ मेंबर जो था वो फिक्स था और ना ही आपका जो डिप्यूटी चेयरमैन का जो टेन्योर था वो फिक्स था कि वो कितने साल के लिए रहने वाला है, पांच साल के लिए, दस साल के लिए, चार साल के लिए, तीन साल के लिए, वो आपका डिपेंड करता था गवर्नमेंट के ऊपर। गवर्नमेंट जब चाहे उनको हटा सकती है, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने क्या करा, they are appointed by the government on its own discretion. Discretion का मतलब डिसीजन, ठीक है। The number of member may also change according to the wishes of the government, मतलब अगर गवर्नमेंट चाहे तो उनको बढ़ा सकती थी, चाहे तो उनको घटा सकती थी, उनका टेन्योर कम ज्यादा कर सकती थी, ठीक है। तो ये चीजें किसमें आई, आपकी planning commission में आई। planning commission ने क्या करा कि आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी किस चीज की, कि भैया आप कंट्री के रिसोर्सेज देखो, उनकी नीड देखो, प्रायोरिटाइज करो और उनके हिसाब से आप उनको प्लानिंग करो, एक सिस्टमेटिक रिकॉर्डिंग आप करो और उसके हिसाब से इन्होंने जो है वो चीजों को बताया, ठीक है, ओके। तो ये कुछ इन्होंने प्लान बनाए, तो कुछ प्लान का डिसीजन हमारा यहाँ पर है। अच्छा, जो फर्स्ट Five Year Plan बना था वो हमारा कब बना था, 1951 में बना था। और सबसे लास्ट वाला जो बना था वो कब बना था, 2012 से लेके 2017 तक, ठीक है। 2017 के बाद ये हमारे Five Year Plan हो गए खत्म, ठीक है। ये फर्स्ट प्लान बना था हमारा 1951 से लेके 1956 तक बना था। तो planning commission हमारा सेटअप हुआ था 1950 में, फर्स्ट Five Year Plan बना था 1951 में। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो हमारे ये कुछ हमारे प्लान्स हमारे दिए गए हैं, जैसे फर्स्ट Five Year Plan 1951 से लेके 56 तक, 56 से 61, 61 से 66, 66 से 69। तो ये हमारा कुछ थ्री एनुअल प्लान हमारे बने थे, तो ये हमारा इसमें आ गया। तो उसके बाद fourth plan, fifth plan, six plan, seventh plan, eighth, ninth, tenth, eleventh और ट्वेल्थ।
इलेवेंथ बना था 2007 से लेके 2012 तक, और 2012 से लेके 2017 तक बना हमारा कौन सा? Twelfth five year plan. Twelfth five year plan के बाद ये हमारे जो Five Year Plan है वो हो गए हमारे बंद, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी प्रोग्रेस कर ली थी और बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने उतार चढ़ाव अपने देखे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं वो हमने यहाँ पर देखी। तो Five Year Plan जो थे वो हमारे फर्स्ट Five Year Plan का बना था 1951 में, और सबसे लास्ट वाला जो कब बना था वो 2012 में बना था। खत्म कब हुआ? 2017 में। इसके बाद हमारे कुछ जो थे जैसे थ्री एनुअल प्लान हमारे यहाँ पर बने, ठीक है, और एक 19, ठीक है, तो ये सारे हमारे जो प्लान हैं ये 2017 तक ये जो हमारे फाइव Five Year Plan जो थे वो हमारे चले थे, ठीक है, ओके। तो इसमें कुछ और इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। क्या करा इन्होंने, the constitution came in the 26 1950, ठीक है। उसके बाद हमारा जो है फर्स्ट अप्रैल 1951 से हमारा जो है फर्स्ट Five Year Plan हमारा लॉन्च हो गया था। कब तक चला? फर्स्ट Five Year Plan जो था वो 1951 से लेके 1956 तक हमारा चला था, ठीक है। तो सेकंड वाला कब तक चला था? 1956 से लेके 1961 तक चला था। इसको इन्होंने एनालाइज किया और एनालाइज करने के बाद इसकी परफॉर्मेंस देखी और परफॉर्मेंस करने के बाद सेकंड Five Year Plan बनाया 1956 से लेके 1961 तक, ठीक है। ये जो मॉडल था, जो सेकंड Five Year Plan था, ये मॉडल था किसके मॉडल पे बेस्ड था? महालेनोविश मॉडल। इन्होंने इसमें कुछ चेंजेस करे, एक मॉडल इन्होंने अडॉप्ट किया, उस मॉडल को हम बोलते हैं महालेनोविश मॉडल। उसी मॉडल में आपकी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज वगैरह ये सारी चीजें हमारी आई थी कि इंडस्ट्री को किस तरीके से क्लासीफाई करना चाहिए, क्या क्या चीजें हमें उसमें चेंजेस करने चाहिए। तो ये इन्होंने पैटर्न वगैरह कुछ चीजें इन्होंने अपनी यहाँ पर डेवलप करी, ठीक है। तो इकोनॉमिक प्लानिंग ये मैंने आपको बता ही दिया कि आफ्टर इंडिपेंडेंस हमारे 1950 में स्टार्ट हो गया था। तो इन्होंने इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए हमारा ये जो चीजें थी वो आपकी बहुत जरूरी थी। और इसके साथ साथ मतलब इन्होंने क्या करा कि Five Year Plan हमारे स्टार्ट कर दिए, उसको बनाना, उनको एग्जीक्यूट करना, उनको मॉनिटर करना किसका काम था? Planning commission का था। ये हमारा 1951 से लेके कब तक चला? 2014 तक चला। 2014 में हमारे प्राइम मिनिस्टर जी आ गए, कौन? मोदी जी। तो 2014 में इन्होंने क्या करा, इसको बोला कि भैया ऐसा है, आपने बहुत काम कर लिया, अब आपका काम खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। फिर इन्होंने एक नया सेटअप किया, किस चीज का? NITI ayog, ठीक है। NITI ayog जो है वो इन्होंने बना के खड़ा कर दिया 2015 से लेके 2017 तक पूरा सेटअप इन्होंने तैयार कर दिया। हमारा लास्ट Five Year Plan कब तक चला था? 2012 से लेके 2017 तक मतलब जो है वो हमारा चला।
इसके एंड होने तक हमारा जो है नया आयोग हमारा आ गया था। उस आयोग का क्या नाम था हमारा? NITI ayog. ठीक है, तो वो जो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि planning commission को किसने रिप्लेस करा? NITI ayog ने। NITI ayog ने किसको रिप्लेस करा? Planning commission को। कब आया? 2015 और 17 में बन के चालू हो गया था, लेकिन उसमें जो है वो इन्होंने जैसे ही हमारा फाइव, Five Year Plan हमारे खत्म हुए उसके बाद इन्होंने अपना एनुअल प्लान अपने बनाने चालू कर दिए। ठीक है, तो इसमें हमारे Five Year Plan के ऑब्जेक्टिव क्या थे, कई बार ये भी चीजें पूछ लेता है। ठीक है, तो हमारा higher growth rate in improve of the, हमारा जो ग्रोथ रेट है वो बढ़ाना है आपको, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आपको बढ़ाना है। ठीक है, दो चीजें तो आपकी ये हो गई कि भाई आपका ग्रोथ रेट बढ़ाना और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाना। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आपको इंक्रीज करना कि भाई हमारी जो इकोनॉमी है उसमें स्टेबल होना चाहिए, और इसके साथ साथ आपका सेल्फ रिलायंस ऑफ इकोनॉमी की जो हमारी इकोनॉमी है उसमें सेल्फ रिलायंस हमारा आना चाहिए कि हम सेल्फ डिपेंडेंट हम लोग बन सकें। इसके साथ साथ हमारा सोशल जस्टिस एंड जो रिड्यूसिंग द इनइक्वालिटीज, हमारा जो सोशल जस्टिस है वो आपके पास होना चाहिए और इनइक्वालिटीज जो वो आपकी खत्म होनी चाहिए। इसके साथ साथ आपका जो मॉडर्नाइजेशन है इकोनॉमी वो आना चाहिए, नई नई टेक्नोलॉजी हमारे पास आनी चाहिए, टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करना आना चाहिए। तो ये सारी जो चीजें हैं वो हमारे पास आनी चाहिए। तो जो Five Year Plan थे उनके ऑलमोस्ट सबके ऑब्जेक्टिव हमारे यही थे, लेकिन फिर भी हमने इतने सालों हमने क्या किया कि हर उसमें जो है वो हमने एक एरिया रखा कि इस एरिया में हम लोग ये खर्च करने वाले हैं या इस एरिया में हम लोग हमारा जो है वो ये फोकस हमारा रहने वाला है। तो आपको जितने भी Five Year Plan हैं उनके ऑब्जेक्टिव ऑलमोस्ट हमारे सेम थे, लेकिन फिर भी कुछ कुछ थोड़े थोड़े हमने जो वो चेंजेस करे। ठीक है, तो एक तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाना, एक डेवलपमेंट अपना करना, रीजनल डेवलपमेंट आपका करना, मॉडर्नाइजेशन करना, सोशल जस्टिस आपका करना और आपकी इनइक्वालिटीज खत्म करना, सेल्फ रिलायंस आपका बढ़ाना और जो इकोनॉमी है उसको स्टेबल कंडीशन में लेकर आना। ये सारे हमारे लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव थे Five Year Plan के पीछे। ये सब किसने हमारे करे? इकोनॉमिक प्लानिंग हुई हमारी और planning commission ने ये जो सारा काम है वो अपना करना स्टार्ट करा। तो फर्स्ट Five Year Plan बना आपका 1951 में 1956 तक, और सेकंड वाला बना हमारा 1956 से लेके 1961 तक। ठीक है, तो इसमें आप ये ध्यान रखना कि जो सेकंड वाला प्लान था वो हमारा महालैनोविच मॉडल पे बेस्ड था। कई बार ये क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाता है एग्जाम में। ठीक है, तो कुछ और चीजें हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पे। First eight five year plan in India, emphasis growing of the public sector. ये हमारे जो फर्स्ट 8 Five Year Plan थे हमारे, वो उनमें हमारा जो फोकस था वो किस पे था? पब्लिक सेक्टर पे फोकस था कि भाई पब्लिक सेक्टर की जो ग्रोथ है वो हमें कैसे करनी है। इसके साथ साथ हमारा जो ह्यूज इन्वेस्टमेंट थी और जो हमारी हैवी एंड बेसिक इंडस्ट्रीज थी उन सबको जो है वो यहाँ पर हमारा फोकस था कि भाई गवर्नमेंट और जो पब्लिक सेक्टर है उनकी इंप्रूवमेंट हमें कैसे करनी है, उनकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना, उनका जो डेवलपमेंट है वो कैसे कैसे करना है, ये सारा इन्होंने बताया। ठीक है, इसके साथ साथ मतलब since the launch of the nineteen Ninth five year plan in 1997, attention has been shifted towards the making the government as a growth facilitator. तो इन्होंने क्या करा, जब हमारा 1991 में एक पॉलिसी हमारी आई थी जिसको हमने बोला न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, तो इस पॉलिसी के अंडर हमारा तीन कॉन्सेप्ट हमारा आए थे, liberalisation, privatisation, globalisation, that we already discuss. ठीक है, लिबरलाइजेशन का मतलब क्या है कि अपनी जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसमें थोड़ा सा लिबरल हो जाना, जो अननेसेसरी टर्म्स एंड कंडीशन है उसको आप अबॉलिश कर दो, उसको आप हटा दो। ठीक है, तो वो हमारा हो गया लिबरलाइजेशन। जैसे जो हमारा, जो आपकी नेसेसरी कंडीशन है उनको आप रखो, अननेसेसरी वाली को आप हटा दो। प्राइवेटाइजेशन का मतलब क्या था? प्राइवेटाइजेशन का मतलब है कि आप जो ओनरशिप है वो पब्लिक, पब्लिक जो सेक्टर है उससे आप हटा करके जो है वो आप किसमें ग्रोथ कर दो, आप जो है फैसिलिटेट कर दो किसको, प्राइवेट सेक्टर को। आप प्राइवेट सेक्टर को भी अलाउ करो, उनको भी परफॉर्म, परफॉर्मेंस का मौका दो, क्योंकि आपने इतने साल काम किया, बहुत अच्छा काम किया, उसमें कोई परफॉर्मेंस आपकी थी ही नहीं। तो उस परफॉर्मेंस को देखते हुए हमें एक काम करना चाहिए कि जो इंडस्ट्रीज हैं उनका क्लासिफिकेशन कर देना चाहिए और उसमें हमें जो प्राइवेट सेक्टर को भी अलाउ कर देना चाहिए कि now you are free to take the participation in the formation of this industry. ठीक है, तो each five year plan started from the April 1st and particular and end of the 31st March of the particular year. तो एक जो Five Year Plan था, मतलब ऐसा नहीं है कि पांच साल के बाद ही आप देखोगे कि भाई क्या हुआ, तो आपका जो है फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होता था और आपका एंड कब होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च को। ठीक है, तो प्राइवेटाइजेशन आपका जब हुआ तो प्राइवेटाइजेशन के साथ साथ आपका ग्लोबलाइजेशन भी आया। ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या था, अपनी इकोनॉमी को वर्ल्ड की इकोनॉमी के साथ में अटैच करना। तो ये सारा जो था वो हमारा ग्लोबलाइजेशन का है। तो इसमें इन्होंने बताया कि भाई हमारा जो Five Year Plan था वो कब से स्टार्ट होते थे, एक अप्रैल से स्टार्ट होते थे और थर्टी फर्स्ट मार्च को आपके खत्म हो जाते थे। फिर उसके बाद हम उसको थोड़ा सा रिव्यू करते थे ताकि हम आने वाले टाइम के लिए थोड़ा सा चेंजेस कर सकें। तो एक Five Year Plan में आपके फाइव एनुअल प्लान आपके आ जाते थे। Three annual plan were launch between the third five year plan and the fourth five year plan. तो थर्ड और फोर्थ Five Year Plan के बीच में तीन हमारे एनुअल प्लान जो थे वो हमारे बनाए गए थे। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि थ्री एनुअल प्लान जो थे वो कौन से उसके बीच में बनाए गए थे, तो ये आपको थर्ड Five Year Plan और फोर्थ Five Year Plan के लिए बनाए गए थे। The fifth five year plan was launch by the Indira Gandhi government, was abandoned one year before it schedule and by the Janata alliances government. तो हमारी जो है उस टाइम पे कुछ हमारी ऐसी इमरजेंसीज हमारी आ गई थी, तो उन्होंने लॉन्च तो किया था, लेकिन लॉन्च करने के बाद इन्होंने ख़त्म करने से एक जो भी उसका डेट था उस डेट से पहले ही, एक साल पहले ही इसको ख़त्म कर दिया था, क्योंकि वहाँ पे कुछ लड़ाई झगड़े और हमारी इमरजेंसीज आ गई थी। ठीक है, तो instead of regular plan Janata government introduce the rolling plan in The rolling plan was launch actually as a six plan from 1978 to 1983। तो ये गवर्नमेंट जब चेंज हो गई तो इन्होंने अपना मतलब वो लेकर आए, अपनी प्लानिंग लेकर आए। तो इन्होंने क्या करा, रोलिंग प्लान इन्होंने बनाए। अब वो जो रोलिंग प्लान थे वो आना सिक्स, मतलब उनके जो प्लान थे वो सिक्स रोलिंग मतलब जो है आपके प्लान, उनके जो रोलिंग प्लान थे उनको सिक्स Five Year Plan का नाम दे दिया गया, जो कि हमारे 78 से लेके 1983 तक चले। But soon the Janata government was the outset from the power and the incumbent Indira government जो वो दोबारा से आ गई और उन्होंने अपना जो सिक्स Five Year Plan जो था वो दोबारा से 1980 में लॉन्च कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे दो चेंजेस देखने को मिले, एक 1978 में और एक आपका जो है वो थ्री आपके एनुअल प्लान आपके बने थे। ठीक है, तो eighth five year plan was started two years then the schedule time between the indian economy was in shambles during the 19 to 92। तो वहां पर कुछ और भी हमारे चेंजेस किए गए। ठीक है, जो हमारा एट्थ Five Year Plan था उसमें भी हमारा जो शेड्यूल टाइम से पहले ही मतलब जो है उसको खत्म कर दिया गया, क्योंकि 1991 में हमारा जो वो इकोनॉमिक हमारे जो रिफॉर्म्स है वो हमारे उस टाइम पे चल रहे थे, तो उस टाइम पे हमारे इन कंडीशन को देखते हुए, क्राइसिस को देखते हुए हमारे जो है Five Year Plan पे हमारा इफेक्ट हमें देखने को मिला। तो ये जो छोटी-छोटी चीजें हैं ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है। ठीक है, तो ये फर्स्ट एट की और थ्री एनुअल की और रेगुलर आपका ये जो चीजें हैं और एट्थ वाला जो है इनका आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो पहले आठ जो थे वो फोकस था पब्लिक सेक्टर पे और एट्थ के बाद जितने भी फोकस थे उनको बोल दिया गया कि भैया आप प्राइवेट सेक्टर को अलाउ कर दो और उनको बोलो कि भैया आप आगे जो वो काम आप करना स्टार्ट करें। ठीक है, तो इसमें कुछ हम, हमने दो Five Year Plan के बारे में डिस्कस करा, एक फर्स्ट का और लास्ट का। ठीक है, तो बीच का भी आपको थोड़ा-थोड़ा उसके बारे में आपको मैंने जो वो ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है, लेकिन जो डिटेल एनालिसिस मैं बता रहा हूँ आपको फर्स्ट और लास्ट का बता रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या-क्या चेंजेस हुए, तो first, first Five Year Plan हमारा आया कब, हमारा पार्लियामेंट में हमारे जो जवाहरलाल नेहरू थे वो 1951 में लेकर आए। ठीक है, this plan promoted to India of the self reliant close economy and was developed by the PC Mahalanobis model. ठीक है, तो इसमें इन्होंने जो था उसमें ये जो मॉडल जो था वो महालनोबिस मॉडल पे बेस्ड था। इसमें five year plan, first five year plan जो हमारा बना था उसके बेसिस पे ही जो हमारी सक्सेस थी, सक्सेस के बेसिस पे इन्होंने दोबारा से उस मॉडल को रिवाइज किया और सेकेंड मॉडल इन्होंने अपने 1956 में एक दूसरा मॉडल इन्होंने चेंज कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जब plan had heavily borrow idea from the USSR, the five year plan हमारे डेवलप बाय द डोमर।
Due to this the first five year plan is also called Domar Mahalanobis model, ठीक है। तो ये हमारे डोमर पे बेसिस पे मतलब जो थे वो हमारे यहाँ से ये जो मॉडल थे वो यहाँ से लिए गए। तो फर्स्ट Five Year Plan को हम डोमर महालनोबिस मॉडल भी कह देते हैं। तो फर्स्ट, फर्स्ट उसमें हमारे जो फर्स्ट Five Year Plan था उसमें हमारी प्रायोरिटी किसको दी गई थी, एग्रीकल्चर, इरिगेशन और जो पावर प्रोजेक्ट जो थे उनको दी गई थी। और इसके साथ साथ हमारा जो उस टाइम पे जो बजट था वो हमारा कितना था, 2069 करोड़ जो था वो सेवन ब्रॉड एरियाज में हमारा जो था वो अलॉट किया गया। किस किस में, एनर्जी एंड आपका इरिगेशन एंड एनर्जी में, एग्रीकल्चर में और आपका ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन में, ठीक है, लैंड रिहेबिलेशन में दिया गया। और इसके साथ साथ मतलब हमारा मानसून और रिलेटिवली जो फील्ड जो थी उसमें जो है था वो हमारा, क्योंकि उस टाइम पे हमारा जो मानसून वगैरह पे हम लोग ज़्यादा डिपेंडेंट रहते थे, हमारा जो वाटर की फैसिलिटीज़ थी वो इनअप्रोप्रिएट थी, इतनी ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि उस टाइम पे हम एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थे, तो ज़्यादातर जो फोकस था वो हमारा एग्रीकल्चर पे रखा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो थी वो mainly irrigation project including the Bhakra, Bhakra dam और हीराकुंड डैम वो हमारा जो स्टार्टेड हुए थे फर्स्ट Five Year Plan में, ठीक है। और five Indian Institute of Technology I I Ts मतलब जो थे वो वहां पर हमारे स्टार्ट किए गए, कुछ हमारे टेक्निकल इंस्टीट्यूशन भी फर्स्ट Five Year Plan में हमारे स्टार्ट किए गए थे। इसके साथ साथ मतलब जो हमारा ugc जो कि हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसका हम एग्जाम देने वाले हैं, वो भी फर्स्ट Five Year Plan में ही रिकमेंड कर दिया था। और जो start was setup and take care of the funding and take measure of the strength of the higher education of the country. तो कई बार ये भी पूछ लेता है कि ugc जो कौन से Five Year Plan में आया था, ठीक है। तो ये आपका जो ugc है वो उसके अकॉर्डिंगली ही आपका स्टैब्लिश हो गया था, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट Five Year Plan के आपके हाईलाइट्स हैं। तो यहाँ पर जो फोकस है वो किस पे गया था, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर और उसकी जो रिहेबिलेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, इरिगेशन है, इन सब चीजों पे हमारा फोकस गया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्वेल्थ Five Year Plan की, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट Five Year Plan था, इसके बाद हमारे Five Year Plan हमारे नहीं बने, ठीक है। तो ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्वेल्थ Five Year Plan जो था वो हमारा लास्ट Five Year Plan था, ठीक है। इसके बारे में हम लोगों ने बताया। इसका जो मेन थीम था वो क्या था, faster, more inclusive and sustainable growth. मतलब आप जो है एक तो अपनी जो ग्रोथ है उसको फास्टर करना है, ठीक है, इंक्लूसिव सबको साथ में लेके चलना है, और सस्टेनेबल ग्रोथ आपको लॉन्ग टाइम के लिए आपको जो ग्रोथ है वो कंटिन्यू में आपको रखनी है। तो ये इसका ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। तो ट्वेल्थ Five Year Plan आपका जो जब आपका बनाया तो उसमें हमारा जो टारगेट रखा गया, क्या, क्या टारगेट रखा गया था, नाइन परसेंट का। But the NDC on twenty seven December 2012 approved a growth rate of 8% for the twelfth five year plan. तो यहाँ पर हमारी थोड़ी सी दिक्कत आ गई। क्या दिक्कत आ गई? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्लान रखा 9% का और एनडीसी ने प्लान रखा कितना? 8% का। तो, तो हमारा थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत आ गई थी, ठीक है। Government, government intend to reduce the poverty by the 10% during the twelfth five year plan. इन्होंने बोला कि हमारी जो पॉवर्टी है, हमारी जो गरीबी है, उसको हटाना है, कम करना है 10% तक, ठीक है। Plan aim toward the betterment of the infrastructure project. हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है वहां पर हमें जो वो थोड़ा सा फोकस करना है और इसके साथ साथ हमें क्या करना है, जो हमारे बॉटल नेक्स जो है उसको हमें थोड़ा सा अवॉइड करना है। बॉटल नेक्स का मतलब है कि हम जो पुरानी ख्यालों में, पुरानी जो चीज़ों पे हम लोग घिसी पिटी पुरानी लकीरों पे जो हम लोग चलते जा रहे हैं उसको हमें ख़त्म करना है। अब हमें ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ देखना है, अब हमें चेंजेस की तरफ देखना है। तो ये चीज़ें हमारी इसमें आए। Document presented by the planning commission is aimed to attract the providing investment up to US dollar one trillion in the infrastructure growth. और तो यहाँ पर हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ जो थी उस पर इन्होंने फोकस किया और इसके साथ साथ हमारा जो गवर्नमेंट है उसकी सब्सिडी भी इन्होंने घटानी शुरू करी, आपका 1% from the 2% of the GDP. हमारे जो भी जीडीपी थी उसका जो सब्सिडीज थी वो भी इन्होंने घटानी शुरू कर दी, ठीक है। इसके साथ साथ यूआईडी हमारा जो वो थोड़ा सा डेवलप हो गया, कौन सा यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये इन्होंने बोला कि कैश ट्रांसफर आपका सब्सिडीज वगैरह का जो, जो हमारे आधार कार्ड वगैरह जो बनते हैं हमारे, वो जो है यहाँ पर इन्होंने चेंज कर दिया, ठीक है। और ये नया कॉन्सेप्ट ये लोग लेकर आए और उन्होंने बोला कि भाई जो पेमेंट वगैरह का जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो आपको होना चाहिए, मतलब एक ऐसा आइडेंटिफिकेशन नंबर होना चाहिए जो आप जो है ऐसा यूनिक नंबर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें क्या क्या करा गया कि to create 50 million new work opportunity for the non farm sector, ठीक है। तो जेंडर और सोशल गैप जो था स्कूल एनरोलमेंट में उसको रिमूव करना है कि मतलब आप जो कि लड़के लड़कियों का जो भेदभाव था स्कूलिंग वगैरह को लेके वो थोड़ा सा इन्होंने ख़त्म करने की कोशिश करी। इसके साथ साथ हमारा जो हायर एजुकेशन है उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो वो प्रमोट करें और इन्होंने ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो को बढ़ाने का तरीका ढूंढा। इसके साथ साथ हमारा जो माल न्यूट्रिशन था, जो children below the 0 to 3 age में जो हमारा कुपोषण के जो शिकार बच्चे हो जाते हैं उनके लिए भी गवर्नमेंट ने आपका थोड़ा सा प्लान करा और बोला कि भाई आपका जो कुपोषण वगैरह है वो आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपका जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हमारे हर गांव में होनी चाहिए और इन्होंने ये इंश्योर करा कि 50% of rural population has access to proper drinking water, ठीक है। ये इन्होंने ऑब्जेक्टिव रखे थे। अब कितने ऑब्जेक्टिव पूरे हुए, कितने पूरे नहीं हुए, ये आपकी बात की बात है, ठीक है। तो increase green cover the 1 trillion hectare of the every year, मतलब आपकी जो ग्रीनरी वगैरह है उसको पेड़ पौधे यहाँ पर एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, पेड़ पौधे वगैरह लगाना, ठीक है। To provide access of banking services to the 90% of the household, मतलब हमारे जो 90% हाउस होल्ड हैं उन तक हम जो बैंकिंग सर्विसेज है वो हम प्रोवाइड, मतलब कम्युनिकेशन और जो यूआईडी नंबर वगैरह इन सब चीज़ों पे इन्होंने फोकस किया, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह पे इन्होंने जो वो फोकस किया। और हमारा जो अपॉर्चुनिटी है वो दी नॉन फार्म सेक्टर को, यानी सर्विस सेक्टर को इन्होंने जो वो अपॉर्चुनिटी दी, ठीक है। एजुकेशन पे थोड़ा सा फोकस किया इन्होंने, और इसके साथ साथ जो हमारे माल न्यूट्रिशन, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, इन सब चीज़ों पे भी इन्होंने फोकस अपना किया। तो ये एक थोड़ा सा डेटा है आपका, तो इस डेटा को आपको थोड़ा सा देखना है कि कई बार आपके ये पूछ लेता है कि भाई इस टाइम पे हमारा टारगेट क्या था और उस टाइम पे हमारा कितना अचीव हुआ। तो जैसे फर्स्ट Five Year Plan था 1951 से लेके 56 तक चला, इतना हमारा टारगेट था, इतना अचीव हुआ, ठीक है। सेकंड Five Year Plan में 4.5 का टारगेट था, 4.3 अचीव हुआ, यहाँ पर दिक्कत आ गई हमारी। सबसे बेकार जो Five Year Plan था वो हमारा थर्ड Five Year Plan था 1961 से लेके 1966 तक, 5.6 के हमने टारगेट किया था, लेकिन हुआ कितना, एग्जैक्टली हाफ, ठीक है। इसमें हमारा कोई वो नहीं किया गया, 3 साल का वो मैंने आपको बताया कि वो आपके एनुअल प्लान आपके बने थे, ठीक है। फिर उसके बाद आपका जो है फोर्थ Five Year Plan बना आपका 5.7 से लेके 3.3, यहाँ पर आपका जो टारगेट सबका जो है वो एक इसमें आपका जो है वो लोअर, इसमें लोअर रहा, इसमें आपका बढ़ गया, ठीक है। 5.2 का हमने अचीव वो करा था, टारगेट किया था, 6.0 हुआ, 5 का टारगेट किया था 6 हुआ, 5.6 का टारगेट किया था 6.8 हुआ। फिर यहाँ पर हमारी एट्थ Five Year Plan के बाद थोड़ी सी दिक्कत आ गई थी जो मैं आपको बताया पहले भी, ठीक है। तो आपका 6.5 का था, 5.4 का आपका टारगेट हुआ, ऐसे ही आपका 10th का, 11th का और 12th का, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारी इसमें आई थी। फिर उसके बाद हमारा जो planning commission है वो हमारा खत्म हो गया, उसको एबॉलिश कर दिया किसने, niti ayog ने, ठीक है। तो थोड़ा सा niti ayog के बारे में पढ़ते हैं। niti ayog हमारा क्या था, niti ayog इसकी फुल फॉर्म है national institution for transforming India, ठीक है। ये हमारा जो है वो पीएम मोदी जी हमारे लेकर आए थे, तो इन्होंने एक नई आयोग का हमारा गठन किया, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने क्या बोला कि भाई हमारा फास्टर कोऑपरेशन हमारा होना चाहिए, फेडरलिज्म हमारा होना चाहिए। तो उसमें बहुत सारी कमियां थी, उस कमियों को दूर करने के लिए इन्होंने niti ayog को गठन किया। और इन्होंने बोला कि ये हमारा जो है एक कंटिन्यूअस बेसिस पे recognise as strong state make a strong nation. तो इन्होंने बोला कि जो स्ट्रॉन्ग स्टेट है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, इनके बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग आपकी होनी चाहिए। अब सेंट्रल गवर्नमेंट पहले क्या था कि सेंट्रल बॉन्डिंग की कमांड थी, अब स्टेट की प्रॉब्लम का तो हमें पता ही नहीं चलता था। तो अब यहाँ पर क्या बोला गया कि एक काम करो, सारे स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव बुलाओ और उनसे पूछो कि भैया आपके स्टेट में क्या क्या दिक्कत है, तो वो अपनी अपनी प्रॉब्लम बताएंगे और प्रॉब्लम बताने के बाद उसका सॉल्यूशन देखा जाएगा। ठीक है, तो इसमें हमारा जो planning commission जो था was replace by the new institution NITI Aayog, कब? फर्स्ट जनवरी 2015। ठीक है, with a emphasis on bottom up approach. Bottom approach मैंने जैसे कि अभी आपको बताया कि लोअर लेवल से लेके ऊपर लेवल तक का काम था, और जबकि planning commission जो था वो टॉप डाउन अप्रोच चलती थी, मतलब ऊपर से जो ऑर्डर आ गया वही चीज आपको फॉलो करनी है। मतलब इसमें आपका जो नीचे वाले लोग हैं उनसे मतलब वन वे कम्युनिकेशन होता था, आपको जो है वो वहां पर जो है आपको सवाल जवाब करने का कोई मौका नहीं दिया जाता था। ठीक है, तो इसमें हमारा जो है वो क्या किया गया, एक कॉर्पोरेट फेडरलिज्म जो है वो हमारा यहाँ पर जो वो ज्वाइन किया गया। और इसके साथ साथ में जो है कुछ चीजें इन्होंने बताई, क्या it is a team India hub, यहाँ पर interface between state and centre, मतलब आपका जो स्टेट है और जो सेंटर है उनके बीच में क्या होना चाहिए, एक टीम, एक कॉपरेशन आपके आपके साथ में आपका होना चाहिए। Knowledge and innovation hub, knowledge and innovation hub का मतलब क्या है, इसको हम थिंक टैंक भी बोल देते हैं। कई बार इसको जो है ये पूछा जाता है कि थिंक टैंक हम किसको बोलते हैं, planning commission को, niti ayog को, दोनों को, किसी को भी नहीं। तो थिंक टैंक जो है वो आपका सोचने का जो काम था वो किसका था, niti ayog का था। ठीक है, the Aayog plan for come out with the three document, three year action agenda, seven year medium strategy paper and the fifteen year vision document. तो ये हमारा नई नई प्लानिंग लेकर आया। ठीक है, कुछ हमारे थ्री ईयर एक्शन प्लान हमारा लेकर आया, एजेंडा लेकर आया, सात सात साल के लिए हमारे मीडियम टर्म स्ट्रेटेजी लेकर आया और फिफ्टीन ईयर का हमारा विजन डॉक्यूमेंट लेकर आया कि भाई हम आज प्लानिंग कर रहे हैं पंद्रह साल के लिए। तो 2017 की भी अगर हम बात करें, ठीक है, तो इससे हम जो वो 35 इयर्स आगे तक की बात करेंगे कि इतना हमारा जो है इतने टाइम के लिए हम लोग जो प्लान करके चल रहे हैं। तो इन्होंने ये जो था तो थोड़ा सा विजनरी ये जो था ये चीज़ें हमारी थी। तो इसमें क्या क्या था, एक चेयरपर्सन है जो कि हमारे पीएम है, वाइस चेयरपर्सन है to be appointed by the prime minister, उसमें भी थे, गवर्निंग काउंसिल है जिसमें हमारे chief minister all state and lieutenant governor of UT. ठीक है, तो इसमें आपके जो यूटीज हैं उसके हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर आएंगे और हमारे जो स्टेट्स हैं उसके हमारे कौन आएंगे, गवर्नर्स आएंगे, हमारे चीफ मिनिस्टर्स। ठीक है, तो हमारे रीजनल काउंसिल हमारी बनाई गई। ठीक है, तो इसमें हमारा रीजनल इश्यूज और हमारे जो भी सीएम्स वगैरह हैं, लेफ्टिनेंट आपके जो चेयरपर्सन है वो हमारे होस्ट किए गए और उनको बताया गया कि भाई आप अपनी अपनी प्रॉब्लम को बताएंगे। ठीक है, एडहॉक मेंबर हमारे थे, उसमें परमानेंट मेंबर थे, एडहॉक मेंबर का कोई प्लानिंग नहीं थी यहाँ पे। Two members in the ex officio capacity from the leading research institution on the rotational basis, ये आपके रोटेट होते रहते हैं। ठीक है, जिसकी जब रिक्वायरमेंट होती है तब इनको बुला लिया जाता है। एक्स ऑफिशियो मेंबरशिप थी आपकी, maximum four from the union council minister to be nominated by the prime minister. तो इनका थोड़ा सा आपको जो हायरार्की है वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि भाई आपका जो।
सबसे ऊपर कौन है, उसके नीचे कौन है, उसके नीचे कौन है, तो ये जो सारा आपका जो है ये चीज़ें इसमें आपकी आई। तो इसमें आपका chairperson, vice chairperson, governor council, regional council, ad hoc membership, ex officio membership, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है। फिर उसके बाद स्पेशल इनवाइट्स हमारे थे, एक्सपर्ट और स्पेशलिस्ट हमारे बुलाते थे प्राइम मिनिस्टर को जब उनकी जरूरत होती थी तब ये अपना बुला सकते हैं। तो ये niti ayog का कंपोजिशन थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, कई बार इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आ जाते हैं। इंपॉर्टेंस क्या थी आपकी, 65 ईयर के लिए हमने planning commission को दिए, लेकिन वहां पे जो प्रोग्रेस थी वो स्ट्रक्चर वगैरह में कई सारी इनकी दिक्कत आ रही थी, ठीक है। तो उसके लिए हमने जो वो इसको ट्रांसफॉर्म करा और उसके लिए हमें ऐसी मतलब ऐसी हमें चीज़ों की जरूरत थी जो हमें क्या करे थोड़ा सा उसमें चेंजेस लेकर आए और उस चेंजेस को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। तो India is a diversified country and state and इस हमारे अलग अलग प्रॉब्लम होती है, अलग अलग स्टेट के हमारी अलग अलग स्ट्रेंथ होती है, वीकनेस होती है। तो वही वीकनेस जो वो हमारी उसको बताना, जब तक स्टेट को पता नहीं चलेगा कि हमारे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनको पता नहीं चलेगा कि भाई हमारी क्या क्या प्रॉब्लम चल रही है, जब तक उनके रिप्रेजेंटेटिव नहीं आएंगे तब तक हमारा कैसे काम चलेगा। ये थोड़ी है कि जो ऊपर जो टीम बैठी है वही उन्होंने प्लान बना दिया, उन्होंने बोल दिया कि भाई इस चीज़ को इतना इतना पैसा दे दो बस आपका काम खत्म हो गया। ऐसा नहीं है, आप सबकी प्रॉब्लम सुनो, प्रॉब्लम सुनने के बाद आप प्लान बनाओ और उनको बोले भैया इस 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 लेवल पे इस इस तरीके से आप काम करो, ठीक है, इस प्रोजेक्ट के लिए आपको इतना इतना पैसा आपका दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोऑपरेटिव फेडरलिज्म पे इन्होंने काम करा, दोनों का कोऑपरेटिव सपोर्ट एंड इनिशिएटिव आपका बताया गया और इन्होंने ये भी बताया कि भाई हमारा जो है कंटिन्यूस बेसिस पे आपसे प्रोग्रेस रिपोर्ट आपकी मांगी जाएगी और आपसे पूछा जाएगा भैया आपको जो पैसे दिए गए थे उसका आपने किया क्या, तो आप उनको रिपोर्ट दोगे, बताओगे भैया हमने ये चीज़ें हैं, हमारी इलेक्ट्रिसिटी का प्लान है, हमारा इसका प्लान है, हमारा जनधन योजना चलाई इन्होंने और कई सारे इन्होंने प्लान चलाए, अब उसका हमारा क्या रिपोर्ट है, तो वो चीज़ें आप बताओगे। तो इन्होंने मतलब जो है स्टेट और जो गवर्नमेंट है उनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग लेवल के रिलेशनशिप इन्होंने बताए, ठीक है। इसके साथ साथ इनका जो स्पेशल अटेंशन था वो हमारे सोसाइटी है उस पर था और उसको किस तरीके से उसको प्रोग्रेस करना है और उसको कैसे बेनिफिट पहुंचाना है, ये चीज़ें हमारे इस पे थी। इसके साथ साथ इन्होंने क्या करा कि एडवाइस करा पार्टनरशिप पे between the key stakeholder and the national link, और इसको हम mind think tank as well as the educational and policy researcher institution के उससे भी हम जानते हैं कि मतलब research तो करना ही करना, इसके साथ साथ में पॉलिसी को बनाना, फ्रेम करना और उनकी प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करना, सुनना, ये जो सारी चीज़ें हैं वो हमारी इसमें आई, ठीक है। इसके साथ साथ आपकी नॉलेज, इनोवेशन, टेक्निकल और आपका जो एंटरप्रेन्योरशिप जो सपोर्ट है वो सारी चीज़ें इन्होंने बताई। और इसके साथ साथ मतलब जो है एक रिसोर्स सेंटर जो है वो भी चीज़ें इन्होंने बताई कि भाई हमारा जो स्टेक होल्डर है, हमारे जो गवर्नमेंट है और उसके बीच में किस तरीके की जो चीज़ें हैं वो हमारा आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके की ये जो थी वो इंपॉर्टेंस थी। पहले हमारा जो कई सारे फ्लॉज हमारे आ रहे थे, कई सारी हमारी दिक्कतें आ रही थी, प्रॉब्लम आ रही थी, उन प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ये जो आयोग था वो हमारा बनाया गया था। तो इसमें हमने जो वो इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करी थी, बताया था कि भाई किस तरीके से हम लोग जो वो काम करेंगे, ठीक है। ये कुछ डिफरेंसेस आपके दिए गए हैं planning commission में और आपके niti ayog में, ठीक है। ये planning commission हमारा बना था 1950 में और ये बना था हमारा 2015 में, ठीक है। Planning commission enjoy the power and allocated fund the ministry and state government, मतलब इनको फंड दे दिया जाता था, वो अपनी मर्जी से फंड को एलोकेट करता था। लेकिन niti ayog जो था वो एक एडवाइजरी बॉडी था, उसको थिंक टैंक के नाम से भी हम जानते हैं, जो हमारा फंक्शन परफॉर्म करता किस चीज का, हमारा एलोकेशन ऑफ फंड का। तो इसमें हमारा जो है फंक्शन किस तरीके से हमें परफॉर्म करना है ये सारा हमारा आता था। तो यहाँ पर हमारा एनडीसी था, लेकिन यहाँ पर हमारा जो है state government are the expected play a more significant role. तो एनडीसी का काम खत्म हो गया, उनको बोला कि भाई स्टेट गवर्नमेंट जो है वो अपनी अपनी प्रॉब्लम बताए और उस प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करना है, इस पे जो वो चीज़ें आपकी बताई गई। Secretariat and member secretariat were appointed through the usual process, जो हमारा यूजुअल प्रोसेस था उसी प्रोसेस के थ्रू ये कंटिन्यू किया जाता था। ये हमारा सीईओ सेक्रेटरिएट जो थे वो उसको सीईओ के नाम से जानते थे और उसको कौन अपॉइंट करता था, हमारे जो वो पीएम अपॉइंट करते हैं। मतलब यहाँ तक ज्यादातर जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो कौन करते हैं, पीएम करते हैं, ठीक है। Planning commission है no provision for the part time member, ये मैंने आपको बता ही दिया। niti ayog में आपके जो पार्ट टाइम मेंबर्स हैं वो आपके बुलाते हैं जब आपको जरूरत होती है तब। Planning commission जो है वो chairperson, membership secretary and full time member, लेकिन यहाँ पर आपका जो चेयरपर्सन, वाइस चेयरमैन, आपका जो है vice chairperson, full time member, part time member, ex officio member और आपका सीईओ, सेक्रेटरी रैंक वगैरह, ये सारे आपके इनके काम थे। Planning commission frame the policy for the state and tie up allocation the fund with the approval project, मतलब जो भी आपके प्रोजेक्ट वगैरह आते थे उन सबसे इन्होंने लेके काम किया। NITI Aayog is the only think tank does not have the power to frame the policy, ये मतलब आपको सजेशन करने का काम करेगा और बाकी जो है वो मिनिस्ट्री आपके जो पॉलिसीज को बनाएगी। तो I hope you guys clear the difference between planning commission और niti ayog। Niti ayog क्या था, उसने कैसे काम किया और किस तरीके से उसने niti ayog ने रिप्लेस करा हमारे planning commission को। ये कुछ और डिफरेंसेस हैं, ठीक है, ये दैट वी ऑलरेडी डिस्कस। अच्छा, इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है, niti ayog हमारा बॉटम अप अप्रोच को फॉलो करता है और ये हमारा जो है वो टॉप डाउन अप्रोच को फॉलो करता है। तो कई बार ये रिलेटेड आपका पूछ लेता है, स्टेटमेंट आपका पूछ लेता है, this is related to this and this is related to this. तो आपका जो niti ayog है वो नीचे से लेके ऊपर तक की प्रॉब्लम को वो करता है, ये आपका ऊपर से ऑर्डर आता है वही आपको फॉलो करना पड़ता है।
ठीक है, ओके। कुछ आपके इनिशिएटिव लिए थे niti ayog ने, वो हम लोग थोड़ा सा बताते हैं यहाँ पे। SDG India index, composite water management index, ठीक है, अटल इनोवेशन मिशन इन्होंने बताया, स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स इन्होंने बताया, गुड गवर्नेंस इंडेक्स इन्होंने बताया, आपका जो हेल्थ इंडेक्स वगैरह है, ये कुछ इंडेक्स इन्होंने बताए हैं जहाँ पे अपने आप की परफॉर्मेंस जो वो आप अपनी चेक कर सकते हो। एक इनिशिएटिव है ई अमृत पोर्टल इन्होंने खोला। ई अमृत पोर्टल जो है वो एक हमारा वन स्टॉप डेस्टिनेशन जो था, जितने भी हमारे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स होते हैं उनके लिए ये हमारा जो पोर्टल है ये खोला गया। तो ये हमारा एक niti ayog under the collaboration knowledge exchange programme with the UK government and the part of the UK India joint road map आपका एक 230 तक ये बनाया, जितने भी हमारे जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो है उनको प्रमोट करने के लिए एक पोर्टल बनाया गया जिसको हम ई अमृत पोर्टल बोल देते हैं। ये भी हमारा किसके, किसकी सोच है, niti ayog की सोच है। जैसे कि आप देखो ज़्यादातर जो व्हीकल्स हैं वो आपके किस में आ रहे हैं, वो आजकल जो है हमारे इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। तो वही सब चीज़ों, चीज़ें हैं आपकी, उसको जो है प्रमोट करने के लिए एक पोर्टल बनाया गया है, उसको हम ई पोर्टल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारी इसमें आ गई। ओके, तो यहाँ तक जो हमने पढ़ा, ये जो चीज़ थी आपका planning commission क्या था और planning commission ने कैसे कैसे काम करना स्टार्ट किया, ठीक है। उसके बाद जो हम चीज़ें डिस्कस करेंगे, this is your mrtp act 1969। तो इसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है और इसका ईयर आपको ध्यान रखना है। तो ईयर है आपका 1969 और फुल फॉर्म आपके क्या है, monopoly and restrictive trade practices act 1969, ठीक है। ये जो एक्ट है इसके बारे में आपको थोड़ा सा पढ़ना है, इससे रिलेटेड आपके कई बार आपके जो एग्जाम है इसमें क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए बात करते हैं इसकी। तो ये जो mrtp act है ये बेसिकली क्या था कि ये जो मोनोपोलीज रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस जो थी वो हमारी 1969 में हमारी आई थी, ठीक है। तो ये हमारा काम करना कब से स्टार्ट करा था, 1970 से इसने काम करना स्टार्ट करा था। और ये हमारा जो प्राइस और जो लेजिस्लेशन है उससे रिलेटेड ये जो एक्ट है ये हमारा बनाया गया था कि जो मोनोपोलीज है वो हमारी कम से कम होनी चाहिए और जो उनकी रिस्ट्रिक्शंस हैं, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस हैं, उनको हम कैसे रिस्ट्रिक्ट करना है, इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर इन्होंने डिस्कस किया था। तो इन्होंने क्या बताया, दो चीज़ें बताई हमारी, prevention of concentration of economic power to the common determinant, मतलब आपकी जो इकोनॉमिक पावर है वो आपकी जो लिमिटेड हैंड्स हैं उसमें आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मतलब आपकी मोनोपोलीज जो है वो कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि मोनोपोलीज हो जाएगी मार्केट में तो सब अपने तरीके से मार्केट जो है वो उसको डिटरमाइन करने की, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने बोला मोनोपोलीज को जो मोनोपोलिस्टिक जो है उनको हमें कंट्रोल करना है, उनके जो रिस्ट्रिक्टिव एंड जो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस है उनको हमें कैसे प्रिजुडाइज करना है पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, कि जो हमारी पब्लिक है उसके इंटरेस्ट के लिए आपको अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को कैसे कम करना है, कैसे उसको बचाना है, तो वो सारी चीजें यहाँ पर इस एक्ट में बताई गई थी, ठीक है। इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे? Law the economic power does not get the concentrated into the hands of few company, मतलब आपकी जो मोनोपोलीज है वो कम से कम होनी चाहिए, मतलब आपकी जो इकोनॉमिक पावर है वो चुनिंदा हाथों में नहीं होनी चाहिए। तो ये चीजें इन्होंने यहाँ पर बताई थी। तो इसके साथ साथ हमारी to provide the monopolies control, आपकी जो मोनोपोलीज है उस पर पूरा कंट्रोल रखना है आपको, और इसके साथ साथ ये चीजें इन्होंने बताई। तो उसको रेगुलेशन कैसे करना है, उनकी जो रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस है उनको कैसे रेगुलेट करना है, ये चीजें उन्होंने बताई, ठीक है। तो यहाँ पर एक अमेंडमेंट करी गई हमारी 1984 में, और इन्होंने एक फोर्थ ऑब्जेक्टिव जो है वो यहाँ पर बता दिया, किस चीज का, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस का, ठीक है। After the final amendment in 1991, तो उसमें कुछ चीजें और हमारी आ गई, mrtp यानी prohibition of monopolistic trade practices, मतलब मोनोपोलिस्टिक ट्रेड प्रैक्टिसेस, RTP यानी रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, ये तीन चीजें हमारी इसमें आई थी, monopoly, monopolistic trade practices, restrictive trade practices और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, ये तीन चीजें हमारी यहाँ पर फोकस करी गई थी। तो मतलब उनको जो है वो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस वगैरह उनको कैसे बचाना है, कैसे प्रिवेंट करना है, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए किस तरीके से काम किया जाएगा, तो ये सारी चीजें इन्होंने यहाँ पर बताई थी, ठीक है। तो वो चीजें इन्होंने यहाँ पर बताई है, mrtp, RTP और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, इसके बारे में इन्होंने बताया है कि आपको जो कॉम्पिटिटर है उससे कैसे बचाना है, ठीक है। आपकी जो रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस है, मतलब रिस्ट्रिक्शंस आपको कैसे करनी है, मतलब आपकी गेन पावर जो मार्केट में कैसी होनी चाहिए, आपकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है उसको किस तरीके से करोगे, आपका जो फ्लो ऑफ कैपिटल जो रहेगा वो आपका कैसा रहेगा, इसके साथ साथ आपकी जो सप्लाई है उसकी टर्म्स एंड कंडीशन को भी इन्होंने जो वो ब्रेक किया और उस पर इन्होंने पूरा कंट्रोल जो वो अपना किया। इसके साथ साथ जो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस करते थे, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस में आपका जो है quality of misleading about the quality of goods, their style, ठीक है, यूजफुलनेस, नीड, स्टैंडर्ड और फॉल्स क्लेम और represented on the price of the goods की मतलब जो है फॉल्स वारंटी, गारंटी और इससे रिलेटेड मतलब जो चीज़ें इन्होंने आई। और इसके साथ साथ फॉल्ट फैक्ट और given on the regarding the affiliation, sponsorship कि ये इसका स्पॉन्सर्ड है, ये इसी का प्रोडक्ट है, ये चीज़ है, वो चीज़ है, हमारी इसी की ब्रांच है। तो कई बार कस्टमर को मिसलीड करना, मतलब एक ओरिजिनल कंपनी के नाम से डुप्लीकेट कंपनी बना देना, तो ये एक गलत चीज़ है। मतलब क्वालिटी के साथ में आपको जो प्राइस बढ़ा दिया, क्वालिटी घटा दी, तो ये एक गलत तरीका है। तो वो जो गलत तरीका इन्होंने अपनाया, वो चीज़ें हमारी mrtp एक्ट को प्रिवेंट करने का काम इन्होंने किया। ठीक है, तो यहाँ पर तीन चीजें हमारी आई, MTP monopolistic trade practices, RTP restrictive trade practices और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस। ये चीजें हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस करी। ठीक है, इसमें एक कमीशन बनाया जिसको हम बोलेंगे mrtp कमीशन। ये जो कमीशन था उसमें क्या था, minimum of 2 member and maximum of the 8 member. ठीक है, एक सबसे ऊपर आपके चेयरमैन रहते हैं, चेयरमैन के नीचे to be qualified the supreme court, और आपके जो जज हैं उनके जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी सारी सेम क्वालिफिकेशन इनकी होनी चाहिए। ठीक है, members of this commission possess the adequate knowledge and the experience. उनके पास अपनी जो लॉ है, इकोनॉमिक्स है, कॉमर्स है, इंडस्ट्री है, अकाउंटिंग है, पब्लिक अफेयर्स है, उनकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए जो उसके मेंबर्स हैं। और उसके बाद जो office period of the member of the commission could not exceed the 5 year. During the inquiry before the commission, DG यानी director general of the investigation and the registration, तो ये सारा उनको बताते थे कि भाई किस तरीके की आपकी प्रोसीडिंग रहेगी, कैसे आपका डिसीजन लिया जाएगा, तो ये सारा इन्होंने यहाँ पर उसको बताया। अच्छा, उसके बाद ये जो mrtp जो था उसको हमारा चेंज कर दिया गया किसमें, कंपटीशन एक्ट ने, कंपटीशन एक्ट 2002। तो इसके बारे में जब आप लीगल एस्पेक्ट पढ़ोगे तो वहां पर आपका जो है वो डिस्कशन किया जाएगा। वहां पर आप कंपटीशन एक्ट के बारे में कंप्लीट जो वो डिटेल पूरा एक्ट है वहां पे आप डिस्कस करोगे। mrtp क्या था और जो आपका कंपटीशन एक्ट है वो क्या था, इनके बीच में रिलेशन क्या था, क्यों mrtp को कंपटीशन एक्ट ने रिप्लेस करा। तो अभी फिलहाल के लिए आपको दो चीजें याद रखनी है, mrtp का एक्ट और आपका कंपटीशन एक्ट। आपको जो है कंपटीशन एक्ट हमारा 2002 में आया था, तो कंपटीशन एक्ट ने किसको रिप्लेस किया, mrtp को। mrtp को किसने रिप्लेस किया, कंपटीशन ने। ठीक है, तो ये कई बार इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन जो वो आ जाते हैं, तो इससे रिलेटेड कई बार जो चीजें हैं वो आपको इसमें पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है आपका csr। csr का मतलब क्या होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि मतलब एक कंपनी की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। कॉर्पोरेट का मतलब होता है कंपनी, सोशल मतलब होता है टुवर्ड द सोसाइटी, और रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब होता है obligation that you need to perform. तो इसमें हमारी कंपनी की कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जो कि हमें परफॉर्म करनी पड़ती है। अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में आप किसको मानोगे किसको नहीं मानोगे, तो वो चीज हम लोग बात करते हैं। तो csr जो है वो हमारा एक कंटिन्यूइंग कमिटमेंट होता है by the business to behave ethically and contribute the economic development while improving the quality of life of the workforce and their family. जो भी हमारी लोकल कम्युनिटी है उसके वेलफेयर के लिए, उसकी सोसाइटी के लिए हम जो है, क्योंकि हम एक रिसोर्सेज लेते हैं किससे, अपनी सोसाइटी से। अब वो रिसोर्सेज हम कैसे लेंगे, कैसे उसकी बात करेंगे, तो ये चीजें हमारी यहाँ पर किसमें आ जाती है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में मतलब उनके वेलफेयर के लिए काम करेंगे, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए काम करेंगे, उनके स्टैंडर्ड के लिए काम करेंगे और उनको जो है वो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस वगैरह से बचाना और उनके जो है प्रमोट करना, उनको जो है वो ग्रोथ करना, ये सारा जो काम है वो आपका किसका आ जाता है? csr का आ जाता है। ठीक है, तो corporate social responsibility focus on the idea that business had the social obligation above the beyond making the profit. ठीक है, आप प्रॉफिट कमा रहे हो वो भी ठीक है, लेकिन बिजनेस की कुछ और भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि जो कंपनी जो रिसोर्सेज ले रही है वो किससे ले रही है? सोसाइटी से ले रही है। आप सोसाइटी के रिसोर्सेज यूज कर रहे हो और उनको कन्वर्ट करके आप उनको बेच रहे हो, तब जाके आपको प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन अगर आप उनके रिसोर्सेज को बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप फुलफिल नहीं करोगे तो लोग भी आपको जो वो ध्यान नहीं देंगे। ठीक है, तो ये कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक पॉजिटिव इंपैक्ट बनाए सोसाइटी के फेवर में और सोसाइटी के लिए किस तरीके का आपको इम्पैक्ट बनाना है, तो ये सारी चीजें इन्होंने बताई। इसके साथ साथ कुछ आपकी जो है वो एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है premises that business firm is more than economic institution, मतलब आपका जो मतलब जो आपका प्रॉफिट है उससे भी कहीं ज़्यादा आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है सोसाइटी को लेके, गवर्नमेंट को लेके, आपकी पब्लिक को लेके और जो कस्टमर है उसको लेके, ठीक है, इन्वेस्टर को लेके कई सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी बनती है। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कैसे फुलफिल करोगे, ये चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसमें क्या बताया, ये जो csr है एक सेल्फ रेगुलेटिंग बिजनेस मॉडल होता है जो हमारी कंपनी को ये बताता है कि company should be accountable to itself, मतलब खुद को लेकर, मतलब अनएथिकल प्रैक्टिसेस हमारी ना करें, स्टेक होल्डर को लेकर और पब्लिक को लेकर। ठीक है, स्टेक होल्डर में आपका जितने भी कस्टमर वगैरह हैं, आपकी जो कंपनी वगैरह हैं, वो सब आपकी इसमें आ जाएंगे। ठीक है, कॉम्पिटिटर वगैरह है जिनका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कंपनी से कनेक्शन है। ठीक है, तो वो सारा आपका इसमें आ जाएगा। तो इसमें कंपनी को जो है वो ये चीज़ें देखनी पड़ेंगे। तो csr को हम कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या कॉर्पोरेट सिटीजनशिप जो वो ये भी कह देते हैं, क्योंकि कंपनी का जो है कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती हैं सोसाइटी को लेकर और उन सोसाइटीज को जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो फुलफिल करना, उनकी चैरिटी के लिए काम करना, उनके एजुकेशन के लिए काम करना, उनके कल्चरल अपलिफ्टमेंट करना, उनके सोसाइटियल अपलिफ्टमेंट करना, ठीक है, रोड बनाना, और ये सारा जो है वो कई बार कंपनी कुछ ऐसे काम कर देती है जिससे उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो बढ़ जाती है और उसके जो वो आप काम करना है। तो ये हमारा ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस होता है जो कि कंपनी को अपना उसमें जो फॉलो आपको करना पड़ता है और उसके साथ साथ में आपको इन सब चीज़ों को चीज़ें देखनी पड़ेंगी कि कंपनी क्या अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रही है या नहीं कर रही है। अब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे पूरी करती है, इससे कंपनी को भी एडवांटेज होता है और सोसाइटी को एडवांटेज तो आपका रहेगा ही रहेगा। अब वो एडवांटेज कैसा होता है ये मैं आपको देखता हूँ।
ठीक है, तो जब भी हम सोसाइटी मतलब csr की बात करेंगे तो इसके लिए हमारा इंड्यूसमेंट कहाँ से आई, कौन से ऐसे फैक्टर्स थे जिसने csr को हमारा इम्प्रूव किया। ठीक है, तो हमारा जब से हमारा ग्लोबलाइजेशन आया मार्केट में तब से हमारा csr बढ़ गया कि मतलब आपको जो है ग्लोबलाइजेशन में आपने क्या करा, अपनी इकोनॉमी को वर्ल्ड की इकोनॉमी के साथ में आपने अटैच किया। तो ये जो ग्लोबलाइजेशन था इसके थ्रू भी हमारा जो csr का कॉन्सेप्ट है वो बढ़ गया। पहले फॉरेन कंपनी के लिए मैंडेटरी था, लेकिन अब बाद में जो सबके लिए मैंडेटरी कर दिया गया। इमेज बिल्ड करने में आपकी हेल्प करेगा, मतलब अगर आपको पॉजिटिव इमेज बनानी है कंपनी के लिए मतलब सोसाइटी में, तो आपको जो है csr आपको करना पड़ेगा। प्रेशर फ्रॉम द इन्वेस्टर के मतलब आप हमारे लिए क्या काम करते हो, आप सोसाइटी के लिए क्या काम करते हो। ठीक है, आप प्रॉफिट कमा रहे हो वो आपका काम है, ठीक है, लेकिन आपकी और भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, उनको कहाँ पूरा कर रहे हो, तो वो चीजें आपकी इसमें आ जाएंगी। ठीक है, गुड एम्प्लॉय रिलेशन, मतलब आप एम्प्लॉय के साथ में एक बेटर रिलेशन बनाओ तो ठीक है, मतलब आप एम्प्लॉय के साथ में बेटर रिलेशन बनाते हो तो ये आपका csr में आता है। लीगल रिक्वायरमेंट आप फुलफिल करो, कॉस्ट को आप सेव करोगे, रिस्क को आप कवर करोगे। इसके साथ साथ अगर आपको बेटर सर्वाइवल ऑफ बिजनेस, अगर आपको बिजनेस को सर्वाइव करना है तो csr आपको करना पड़ेगा। ठीक है, इसके साथ साथ better environment for the business, मतलब बिजनेस में एक बेटर एनवायरनमेंट अगर आपको रखना है तो आपको csr जो वो करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये कुछ चीजें हैं, कुछ आपकी जो लिमिट्स इन्होंने बताई कि भाई हमारा जो है ये जो चीज है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन आता है। देखो csr किस किस के लिए कंपलसरी है, ठीक है, तो इसमें क्या, क्या बताया कि जिसकी नेटवर्थ जो वो फाइव, फाइव हंड्रेड करोड़ या ज्यादा है, ठीक है, टर्नओवर वन, वन थाउजेंड करोड़ या उससे ज्यादा है, या आपका नेट प्रॉफिट फाइव करोड़ है, तो ये तीन डायमेंशन उन्होंने बताए, नेट प्रॉफिट, टर्नओवर और आपका जो है नेटवर्थ। ये तीन, अगर आपका नेटवर्थ जो है फाइव हंड्रेड करोड़ से ज्यादा है तो आप एलिजिबल हो जाओगे। टर्नओवर अगर आपके वन थाउजेंड करोड़ है या उससे ज्यादा है तो आप एलिजिबल हो जाओगे। फाइव करोड़ से अगर आपका प्रॉफिट ज्यादा है तो आप एलिजिबल हो जाओगे। कितना? At the rate of two percent, जितना भी आपका रहेगा उससे ऊपर आपका टू परसेंट जो वो आपका, ये चीजें आपके लिए मैंडेटरी हो जाएंगी। ठीक है, तो ये परसेंटेज भी आपको ध्यान रखनी है और ये क्राइटेरिया भी आपको ध्यान रखना है, तो ये चीजें आपके पूछ ली जाती हैं। ठीक है, तो ये सेक्शन क्या कहता है, एप्लीकेबिलिटी आपकी क्या रहेगी। कंपनीज एक्ट 2013 में हमारा जो है ये अमेंडमेंट हमारी आई कि अब ये सबके लिए जो कंपलसरी हो गया, वो क्राइटेरिया इन्होंने बताया। ठीक है, mandate applicable from the first April 2014। पहले ये आपका जो है फॉरेन कंपनीज के लिए था, लेकिन अब वो फॉरेन और इंडियन दोनों में एप्लीकेबल हो जाता है। तो इसमें क्या बताया, the company having net worth of 500 crore और ज्यादा, ठीक है, मोर टर्नओवर आपके 1000 करोड़ और आपका जो नेट प्रॉफिट है वो 5 करोड़ या ज्यादा होता है, तो आपको जो है ये चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। तो इसका एट the rate two percent आपको जो है वो खर्च करना ही पड़ेगा। csr एक, आपको एक csr कमेटी बनानी पड़ेगी, वो csr कमेटी ही आपकी रिस्पॉन्सिबल रहेगी csr एक्टिविटीज के लिए, ठीक है। तो इसमें आपको थ्री और मोर डायरेक्टर्स आपको जो अपॉइंट करने पड़ेंगे, out, out of which one at least shall be the independent director. उसमें से एक डायरेक्टर जो वो आपका इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए, क्योंकि उस पर कंपनी का कोई जोर आपका नहीं चलेगा, ठीक है। अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी और private company can go without the independence of the director. तो जो पब्लिक कंपनी है और जो प्राइवेट कंपनी है वो आपकी अनलिस्टेड कंपनी है आपकी, तो वो आपकी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को नहीं अपॉइंट करेगी तब भी चलेगा, लेकिन बाकी जो कंपनीज हैं उनको आपको अपॉइंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें जो csr कमेटी है वो आपका काम करेगी और देखेगी कि भाई किस तरीके से इन्होंने जो वो काम किया है। टू इंस्टीट्यूट द ट्रांसपेरेंस, मतलब एक मैकेनिज्म इस तरीके से बनाएगी कि मतलब जो प्रोजेक्ट में कहाँ कहाँ पर खर्चा करा है। अच्छा, जब भी जितना भी कंपनी csr का खर्चा करती है वो सारा बेनिफिट आपको, टैक्स बेनिफिट आपको मिलता है। उसकी प्रॉपर आप जो है वो रसीद वगैरह दिखाओ तो उसका बेनिफिट आपको जो है वो यहाँ पर मिलने वाला है। तो that's all for the day guys, and यहाँ पर हमारी जो बिजनेस एनवायरनमेंट की जो सीरीज है वो कंप्लीट हो जाती है। तो अब आपको जो नेक्स्ट जो सीरीज मिलेगी उसमें पहले इसके जो कुछ आपको एमसीक्यू दिए जाएंगे, वो एमसीक्यू आपको प्रैक्टिस करने हैं ताकि इससे रिलेटेड जो भी आपके एमसीक्यू अब तक आपके आए हैं, प्लस हमारे जो फैकल्टी के क्वेश्चन है वो आपको दिए जाएंगे ताकि इस क्वेश्चंस में आप जो है ये चीज़ें आप अपना कर सको। तो आइए हम लोग जरा एक बार सिलेबस की तरफ देख लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हम लोगों ने कवर करी हैं और कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर हमारी रह गई हैं, कोई चीज़ हमारी छूट तो नहीं गई है, ठीक है। तो ये हमारा बिजनेस एनवायरनमेंट का सिलेबस है, तो उसमें हम कॉन्सेप्ट और एलिमेंट हम लोगों ने डिस्कस किए है। इकोनॉमिक एनवायरनमेंट बहुत अच्छे से हम लोगों ने डिस्कस करा है, उसमें हमने इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, इकोनॉमिक सिस्टम को भी अच्छे से हमने एक्सप्लेन किया है। इकोनॉमिक पॉलिसीज हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस करी हैं, मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी हम लोगों ने बताई ही दी है। पॉलिटिकल एनवायरनमेंट और जो रोल है गवर्नेंस का, हमारे बिजनेस पे क्या-क्या इंपैक्ट रहता है, that we already discuss. Legal environment, अच्छा इसमें एक एक्ट है हमारे दो, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट और ये फेमा, ये जब आप लीगल एस्पेक्ट करोगे तो ये चीज़ आपके वहां पर कवर होंगी, ठीक है, क्योंकि लीगल एस्पेक्ट में भी आपके ये दोनों एक्ट जो है वो आपके कवर होंगे, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट और फेमा। सोशल फैक्टर्स ये मैंने आपको बताया कि भाई जो सोसाइटी है उसके फैक्टर्स आपके क्या-क्या रहेंगे, इम-, कैसे कैसे वो इम्प्रूव करेंगे, और आपका csr जो है ये मैंने आपको बताया, ठीक है। इसमें mrtp मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि वहां पे mrtp जो है अलग से एक्ट नहीं है, वहां पे आपका कंपटीशन एक्ट है, तो mrtp एक्ट आपका जो वो लीगल एनवायरनमेंट में ही आपका कॉन्स्टिट्यूट हो जाता है। तो इसमें ये जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 ये आप करोगे, और जो फेमा एक्ट है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, तो ये सारा आपका जो है वो वहां पर जब आप लीगल एस्पेक्ट करोगे तो वहां पर आप लोग डिस्कस करोगे, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर जो है वो हमारा बिजनेस एनवायरनमेंट का जो फर्स्ट यूनिट है वो हमारा बिजनेस एनवायरनमेंट हमारा कंप्लीट हो जाता है। सो Thank you guys for watching and stay connected with us. And आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में हमारी जो वीडियो है वो शेयर करें और जल्द ही हम लोग मिलेंगे आपको एक नई यूनिट के साथ में। तो जैसे हमने बिजनेस एनवायरनमेंट को कंप्लीट करा है ईच एंड एवरी एस्पेक्ट, तो वैसे ही हम लोग बाकी यूनिट्स को भी कवर करेंगे। तो आप लोग हमारी सारी प्लेलिस्ट को ज़रा ज़रूर चेक करिए ताकि आप लोग को इससे रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो आपको मिल सकें यूनिट से रिलेटेड। तो आपको जो है सारी चीज़ें आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको अवेलेबल रहने वाली हैं। So thank you guys for watching us and मिलते हैं हम लोग जल्द ही आपको एक नई सीरीज़ के साथ में। आप लोग तब तक इस चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिए। So thank you guys, good evening to all of you.